महाराष्ट्र शासन के राज्य स्तरीय पशु वैद्यकीय दवाखाना सावनेर तहसील के कुल नौ गांवों में है। पिछले कई महीनों से सिर्फ एक दो डॉक्टर व कर्मचारी के भरोसे पूरे अस्पताल चल रहे हैं। लंपी जैसी महामारी के समय भी डॉक्टर समुचित समय के लिए उपलब्ध नहीं होने के कारण कई जानवरों की जानें गई। तहसील के कई गांवों का दौरा कर देखने पर पता चला कि अस्पताल परिसर में कचड़े का अंबार लगा है, जिससे देखकर यह समझ में आता है कि अस्पताल खुलता ही नहीं है। इस संदर्भ में regional joint commissioner animal husbandry Nagpur region के डॉक्टर सतीश राजू को पत्र पंचायत समिति सदस्य प्रफुल्ल करनाइके जी के साथ दिया। डॉक्टर सतीश राजू आश्वासन दिए कि सभी अस्पतालों में जल्द से जल्द डॉक्टर की नियुक्ति किए जाने की मांग सावनेर पंचायत समिति के उपसभापति राहुल तिवारी, सदस्य प्रफुल्ल करनाइके आदि ने की। ज्ञात हो कि सावनेर तहसील में सावनेर, वाकोड़ी, खापा, उमरी, टाकली, दहगांव, पीपला, डाब, केलवद, मालेगांव ऐसे कुल नौ पशु चिकित्सालय हैं और सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि इन नौ पशु चिकित्सालयों में से केवल दो या तीन ही चिकित्सालयों में डॉक्टर और कर्मचारी उपलब्ध है। बाकी सात पशु चिकित्सालय राम भरोसे हिंदू होटल की तरह उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं, जहां ग्रामीण क्षेत्र के किसान भाई अपने बीमार पशुओं पर इलाज कराने जाते हैं और बेरंग लौटने को मजबूर हैं, जिससे ग्रामीणों और किसान भाइयों में तीव्र रोष व्याप्त है। वहीं प्रादेशिक पशु संवर्धन सह आयुक्त सतीश राजू ने ज्ञापनकर्ताओं को आश्वासित किया कि शीघ्र ही रिक्त पदों पर नियुक्ति हेतु प्रयास और ग्रामीणों के पशुधन हेतु चिकित्सा व्यवस्था उपलब्ध कराने की बात कही। वहीं अगर सावनेर शहर के साथ साथ तहसील के अन्य पशु चिकित्सालयों का निरीक्षण किया जाए तो ऐसा महसूस होता है कि यह पशु चिकित्सालय खुलता भी है या नहीं। यह यहाँ के परिसर में फैली गंदगी, साफ सफाई का अभाव और दरवाजों पर लटके ताले इनकी कार्यप्रणाली बयां करते हैं। INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।